जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं HTML5 version का इंट्रोडक्शन वीडियो कि HTML5 क्या है। तो सबसे पहले देखते हैं कि what is HTML5, यानी HTML ये जो 5 है तो ये HTML क्या है। तो HTML है hyper text markup language. Hyper text markup language यानी एक ऐसी लैंग्वेज, एक ऐसी वेब लैंग्वेज जिसमें सारी website डिपेंड है। कहीं ना कहीं चाहे कोई भी website हो, जितनी भी बड़ी website क्यों ना हो, वो सभी का बेस जो है वो HTML डिसाइड करती है। इसके साथ ही लगा हुआ है 5, तो ये 5 क्या है? तो 5 इसका HTML5 जो है, 5 इसका करंट और मेजर वर्जन है। इसके पहले HTML4, HTML3 चलती थी, लेकिन ये अभी लेटेस्ट वर्जन है HTML5। इसके बाद सवाल आता है नेक्स्ट कि why learn HTML5, हम HTML5 को क्यों पढ़ें? तो यदि आपको website बनाना है या कोई वेब पेज बनाना है, क्रिएट करना है, कैरियर website क्रिएट करनी है, यानी कि कोई भी website बनानी है, वेब पेजेस बनाने हैं, या कि उनको क्रिएट करना है, एडिट करना है, कोई भी डिजाइनिंग का काम करना है, या कि आपको as a web designer career select करना है, मोबाइल एप्लीकेशन बनानी है, डेस्कटॉप एप्लीकेशन क्रिएट करनी है, जिसमें फ़ोन गैप आयोनिक के थ्रू आप मोबाइल डेवलपमेंट में भी, भी काम कर सकते हैं with the using of HTML5। इसके साथ साथ सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट क्या-क्या हो सकते हैं कि हमारे पास कौन-कौन से सॉफ्टवेयर होने चाहिए अगर हमें HTML को अच्छे से सीखना है और HTML में कमांड हासिल करनी है। तो हमारे पास जो मेजर कह सकते हैं कि जो बहुत ही ज़रूरी हमारे पास सॉफ्टवेयर हैं वो HTML एडिटर होना चाहिए और एक वेब ब्राउज़र होना चाहिए। Important HTML editor Notepad भी हो सकता है, नोटपैड प्लस प्लस। तो नोटपैड और नोटपैड प्लस प्लस में जो बेसिक अंतर है वो है कि ये जो नोटपैड प्लस प्लस है ये कलरफुल कोडिंग हमें दिखाता है, जो हमारी लैंग्वेज होती है उनके सिंटैक्स को कलरफुल करके दिखाता है। उसके बाद जो हमारा इम्पॉर्टेंट HTML एडिटर है वो है एटम। इसके साथ साथ हमारा जो माइक्रोसॉफ्ट का ही एक HTML एडिटर हमें जो प्रोवाइड करता है वो है B S code, Visual Studio Code, ये इसका फुल फॉर्म होता है। इसके साथ साथ हमारे पास एक सबलाइम टेक्स्ट एडिटर भी मौजूद होता है साथ ही साथ। लेकिन ये सभी जो हैं वो किसके लिए हैं? वो डेस्कटॉप के लिए हैं, डेस्कटॉप के लिए अवेलेबल हैं। लेकिन यदि आपके पास डेस्कटॉप या पीसी नहीं है तो आप फ़ोन में भी web designing सीख सकते हैं और ये web designing का फुल कोर्स कर सकते हैं। इसके लिए आपके पास अ कोड एडिटर नाम का एक HTML या टेक्स्ट एडिटर पाया जाता है। स्पाइक का भी आप यूज कर सकते हैं। वी एस कोड जो कि एंड्रॉयड वर्जन है, यानी कि एंड्रॉयड में चलने के लिए बनाया गया है, उसका भी आप यूज कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो मेरा मोस्ट और इम्पोर्टेंट फेवरेट टेक्स्ट एडिटर है एनराइटा, इसका भी आप यूज कर सकते हैं। वेब ब्राउज़र की यदि हम लिस्ट देखें कि कौन-कौन से वेब ब्राउज़र हमें चाहिए HTML को सीखने के लिए, तो गूगल क्रोम इसको सभी कोई प्रेफरेंस देता है और मैं भी प्रेफरेंस देता हूँ। जितने भी web designer हैं वो सभी कहते हैं कि क्रोम का आप यूज करें। इसका यूज करने का फ़ायदा ये है कि ये लेटेस्ट है, यानी कि गूगल चूँकि ये दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी बन चुकी है और मोस्ट पॉपुलर कंपनी बन चुकी है, तो ये अपने सभी सॉफ्टवेयर को डे टू डे अपडेट करता है, जिससे हम क्या कर सकते हैं कि HTML की जो लेटेस्ट टैग्स आ रहे हैं, नई नई नए नए टैग आ रहे हैं, नए नए सिंटैक्स आ रहे हैं, उनको ये सपोर्ट करता है। इसके साथ साथ आप मोजिला फायरफॉक्स का यूज कर सकते हैं। फर्स्ट यदि मैं काउंटिंग की बात करूं, कैटेगरी की बात करूं, तो फर्स्ट में यदि हम इसको प्रेफरेंस देते हैं तो सेकंड में हम मोजिला फायरफॉक्स को ही कहेंगे कि आप इसका यूज करें। इसके साथ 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 आप इंटरनेट एक्सप्लोरर का यूज कर सकते हैं। ओपेरा मिनी जो कि मेनली डिज़ाइन कह सकते हैं कि ज़्यादातर इसका यूज एंड्रॉयड यूजर करते हैं, एंड्रॉयड यूजर करते हैं। एंड मैक, यदि आप मैक ओएस चलाते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज करते हैं, तो वहाँ आपका सफारी यूज होता है। तो अगले नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि हम HTML का बेसिक प्रोग्राम कैसे कर सकते हैं, बेसिक प्रोग्राम कैसे राइट कर सकते हैं। Thanks for watching in this video.